हाय वास, आज मैं इस वीडियो में आपको ज्यादा टाइम सेक्स करने के लिए एक बेहतरीन घरेलू नुस्खे के बारे में बताने वाला हूं। इस नुस्खे को यूज करने से आपको कोई दवा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। ये काली लगाने वाली चीज है, इसे लगाने से आपको आधा घंटे से एक घंटे तक वीर्य बाहर नहीं निकलता है, क्योंकि ये जो अभी बताने वाली ये नुस्खा है ये वीर्य बाहर आने से रोकने वाली एक अद्भुत घरेलू नुस्खा है। ठीक है, इस नुस्खे के बारे में आप जानने से पहले मेरी इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। अभी चलता हूँ इस वीडियो के अंदर। तो देखिए, इसके लिए आपको चाहिए होता है कॉटन। देखिए, इस कॉटन को आप क्या करना है कि ऐसा छोटा बाल जैसी करनी है। देखिए, ऐसा एक छोटा बाल जैसा करनी है, ठीक है। और इसके साथ आप क्या करना है कि ये शहद है, ठीक है। देखिए ये शहद, ठीक है, आपको प्योर हनी लेनी है, ठीक है। आपको जो मार्केट में अभी मिल रहा है ये सब आ, सही वाली नहीं है, यानी कि डुप्लीकेट मिल रहा है। इस शहद को 100% ओरिजिनल लेगा तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। अगर आपकी कोई भी आ, मेडिकल शॉप में या कोई भी किराना शॉप या ग्रोसरी में आपको जो मिलता है वो सब डुप्लीकेट मिल रहा है अभी। आप 100% ओरिजिनल शहद को लीजिए, ठीक है। आपको अगर अच्छा रिजल्ट आना है तो आप ओरिजिनल लेनी है, ठीक है। आप क्या करना है कि देखिए, ऐसा कॉटन बाल को आप शहद में 10 मिनट तक ऐसा डुबा कर रखनी है। देखिए, मैं कॉटन बाल को 10 मिनट तक शहद में डालकर रखने से ये पूरा शहद इस कॉटन बाल को पकड़ गया है। देखिए, ये पूरा कॉटन बाल अच्छा सा लिया है, यानी कॉटन बाल को ये शहद अच्छा पकड़ गया है, ठीक है। ऐसा पकड़ने के बाद आप क्या करना है कि देखिए, सेक्स करने से एक घंटे पहले आप क्या करना है कि इस कॉटन बाल को, यानी शहद का कॉटन बाल को आप नाभि का अंदर लगानी है। देखिए, ऐसा आप लेटना है, ऐसा उल्टी नहीं है, ऐसा सीधा लेटना है। और इस नाभि है इधर, ये नाभि का अंदर इसे रखनी है, नाभि का ऊपर रखनी है। ऐसा आप आधा घंटे से एक घंटे तक इस नाभि का अंदर इस जो कॉटन बाल की चीज है इसे आप रख लीजिए सेक्स करने से एक घंटे पहले, ठीक है। और एक घंटे के बाद आप क्या करना है कि ये जो कॉटन बाल है नाभि का अंदर रखा हुआ, इस कॉटन बाल को, ये शहद के कॉटन बाल को आप निकाल कर फेंक दीजिए और फिर आप देख लीजिए, सेक्स करने के लिए जाइए। अभी देखिए इसका चमत्कार फायदे, ये मिनिमम आपको आधा घंटे से एक घंटे तक टाइमिंग बढ़ाता है। वीर बाहर आने से ये रोकने वाली बेहतरीन घरेलू नुस्खा है। आपको कोई भी दवा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। जैसे कि किसी किसी को मन में लगता है कि ज़्यादा टाइम सेक्स करना है करके, लेकिन दवा खाने की डर भी लगता है, तो वो लोग ज़रूर इसे करके देखिए। इसे, इस नुस्खे को यूज़ करने से आपको कोई भी दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, वो उतना अच्छा काम करने वाली एक बेहतरीन घरेलू नुस्खा है, ठीक है। और ऐसा अच्छा अच्छा नुस्खे के बारे में आप अभी तक मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।